आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर हम्बनटोटा बंदरगाह भारत के लिए अभी चिंता का विषय क्यों बना हुआ है। इस विषय को जानने के लिए सबसे पहले यह है कि यहाँ पर किनका किनका रोल है। तो यहाँ पर तीन देश का रोल है, जिनमें से सबसे पहला है श्रीलंका, चीन और भारत। सबसे पहले यह जानते हैं कि आखिर हम्बनटोटा क्या है। हम्बनटोटा श्रीलंका का एक बंदरगाह है और जो कि श्रीलंका के मैप के अकॉर्डिंग यहाँ पर स्थित है। अब बात करते हैं कि आखिर ये चिंता का विषय क्यों बना हुआ है और खासकर भारत के लिए चिंता का विषय क्यों बना हुआ है। चीन ने एक पोत हम्बनटोटा पर भेजा हुआ है। उस पोत का नाम है Yuan Wang 5, जो कि 11 अगस्त 2022 को हम्बनटोटा बंदरगाह पर पहुंचने वाला था। मतलब कि ये है कि श्रीलंका के हम्बनटोटा बंदरगाह पर 11 तारीख को चीन का यह पोत पहुंच जाता। जैसे ही इस बात की खबर भारत को लगी, भारत ने श्रीलंका के साथ बात किया और आपत्ति जताई कि वह ऐसा ना करे, चीन के इस पोत को अपने हम्बनटोटा बंदरगाह पर नहीं रुकने दे। ऐसी स्थिति में भारत और श्रीलंका के बीच जिस तरीके से बातचीत हुई और सहमति बनाई गई कि ठीक है, हम चीन के इस पोत को अपने हम्बनटोटा बंदरगाह पर नहीं रुकने देंगे। ऐसा होता भी है और 11 अगस्त को नहीं रुकने दिया जाता है हम्बनटोटा बंदरगाह पर। अब इसके बाद चीन क्या करता है, चीन बनाता है दबाव श्रीलंका के ऊपर। हम्बनटोटा बंदरगाह पर हमारा पोत रुकेगा और वहीं पर लंगर डालेगा। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि आखिर श्रीलंका की क्या मजबूरी है। वो चाहे तो चीन को मना कर दे, भाई वो एक स्वतंत्र देश है और अपने हिसाब से जिसको चाहे अनुमति दे और जिसको चाहे अनुमति नहीं दे। ऐसे टाइम पर चीन क्यों दबाव बना रहा है और चीन को क्यों लग रहा है कि श्रीलंका उसकी बात मानेगा? इसके लिए आपको थोड़ा पीछे जाना होगा। कुछ समय पहले श्रीलंका ने चीन से बहुत सारा कर्ज लिया था। उसके अलावा उसने बहुत सारी चीजों में फायदा देने की बात कही थी और श्रीलंका ने ले भी लिया था। लंबे टाइम के बाद श्रीलंका उस कर्ज को अभी तक नहीं चुका पाया है, जिसके बदले उसने क्या किया कि हम्बनटोटा बंदरगाह को, ये हम्बनटोटा बंदरगाह को निन्यानवे साल तक के लिए लीज पर दे दिया। अब यहाँ पर चीन जब चाहे आकर रुक सकता है, बस थोड़ी बहुत श्रीलंका से बात करना होगा। इसका मतलब है कि चीन इसका यूज कर सकता है। अब यहाँ पर चीन श्रीलंका पर दबाव डालता है और निन्यानवे साल की लीज की बात कहता है। तो यहाँ पर श्रीलंका चीन की बात को मानता है और 13 अगस्त को यह अनुमति दे देता है कि ठीक है, तुम अपने पोत को हम्बनटोटा बंदरगाह पर लंगर डालने के लिए रुका सकते हो। इसके बाद 16 अगस्त को यह पोत लंगर डाल लेता है और 22 अगस्त तक कहा जा रहा है कि यह लंगर डाले रहेगा। अब इसके बाद बात करते हैं कि आखिर श्रीलंका की स्थिति क्या है। तो ये है भारत का मैप एशिया में और यहाँ पर है श्रीलंका।
और यहाँ पे है चीन। तो चीन ने अपने पोत को श्रीलंका भेजा है, वो भी इस बंदरगाह पर। मतलब ये है कि यहाँ पर श्रीलंका के इस कोने पर हम्बनटोटा बंदरगाह है और यहाँ पर यह पोत पहुंचा हुआ है। जब भारत ने श्रीलंका के साथ बातचीत की और यह आपत्ति जताई कि वह चीन के इस पोत को नहीं रुकने दे, यहाँ पर श्रीलंका ने जब चीन से अपनी बात रखी तो चीन ने कहा कि इस पोत से किसी को कोई खतरा नहीं है, यह जहाज शांति और मैत्री के लिए है। और दूसरा यह भी कहा कि यहाँ पर यह अनुसंधान के लिए भेजा गया है। इसके बाद बात आती है कि आखिर यह Yuan Wang 5 बंदरगाह में रुका हुआ है तो इससे भारत को क्यों परेशानी हो रही है। तो सबसे पहले तो इस पोत के बारे में जान लेते हैं। इनका जो पोत है या यूं कहो कि जहाज है, वह निगरानी और जासूसी के लिए बनाया गया है। इसी वजह से यह भारत के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। इसका जो मिसाइल इंस्ट्रूमेशन एंटीना है उसकी क्षमता है कि वह अपने आसपास के 750 किलोमीटर के आसपास के सारी चीजों को ट्रैक कर सकता है, जैसे कि राडार है या फिर उपग्रह है, इन सभी को वह ट्रैक कर सकता है। अब जैसे कि हमने बात किया कि भारत की स्थिति ये है और श्रीलंका की स्थिति ये है, दोनों के बीच की दूरी कोई ज्यादा नहीं है। इस वजह से जब यहाँ पर, यहाँ पर चीन का यह पोत रुका हुआ है, इसका मतलब है कि यह पोत अपने आसपास के 750 किलोमीटर की दूरी के सारी चीजों को ट्रैक कर सकता है, उसकी चीजों के बारे में जान सकता है, सारी चीजें कर सकता है। जिसकी वजह से हमारे India का यह जो हिस्सा है, जहां पर केरल है, तमिलनाडु है, इसके अलावा आंध्र प्रदेश है, इसका भी कुछ हिस्सा, चीन का यह जो पोत है वह यहाँ के सारी चीजों को ट्रैक कर सकता है, मतलब कि India के इन हिस्सों को वह ट्रैक कर सकता है। इस वजह से यह काफी चिंता का विषय बना हुआ है। इसके अलावा चिंता का विषय इसलिए भी बना हुआ है कि इस पोत में लगभग 2000 लोग हैं। तो यहाँ पर विषय या भारत के लिए चिंता का विषय इसलिए बना हुआ है कि आखिर एक शोध के लिए चीन को इतने दूर से श्रीलंका हम्बनटोटा बंदरगाह पर भेजने की जरूरत क्यों पड़ी। अब ऐसी स्थिति में भारत के लिए चिंता का विषय बनना तो जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से चीन यहाँ पर आकर के डेरा डाल लिया हुआ है, चीन यहाँ पर रह कर के सारी चीजें जानेगा कि आखिर India के इन हिस्सों में क्या चल रहा है, क्या सोचा जा रहा है, क्या काम किया जा रहा है। इसके अलावा यहाँ उड़ीसा के चांदीपुर में जहाँ पर कई अलग-अलग परीक्षण किए जाते हैं और इसके साथ ही भारत में हमारे पास भी एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से हम यह जान सकते हैं दूर दराज तक कि आखिर कौन क्या कर रहा है। मतलब कि हमारे पास भी एक ऐसा उपकरण है जैसे कि चीन के पास है Yuan Wang 5 है कि ये 750 किलोमीटर के आसपास की चीजों को ट्रैक कर सकता है, उसी टाइप से हमारे पास भी है। अब बात करते हैं कि चीन ऐसा क्यों कर रहा है। यहाँ पर अगर मेन मुद्दे की बात करें तो चाइना यह चाहता है कि उसकी शक्ति का विस्तार हो और उसके अलावा पूरे विश्व को यह पता चले कि वो कितना शक्तिशाली देश है, और इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए वो कई अलग-अलग ढंग अपना रहा है। जैसे कि श्रीलंका अभी फंस गया है, उसने कर्ज का जाल फेंका, श्रीलंका उसमें फंस गया। अब उसके अलावा अब यहाँ पर वो अपना दबाव बना रहा है। अब यूं कहो कि श्रीलंका एक तरीके से कर्जदार हुआ है और कर्जदार हुआ है कहीं ना कहीं श्रीलंका को चीन की बात तो माननी ही पड़ेगी। कोई चाइना ये पहली बार नहीं कर रहा है, ऐसे कई अलग-अलग छोटे-छोटे देश हैं, द्वीप हैं, उनके साथ भी किया हुआ है, जहां पर उसने पहले कर्ज दिया, उसके बाद उनके बंदरगाहों पर अपना कब्जा जमाया। और कब्जा ऐसे नहीं जमाता है, कब्जा जमाता है आर्थिक रूप से। अर्थव्यवस्था में इनका खास रोल होता है। और चाइना क्या करता है, इन बंदरगाहों पर अपना कब्जा करता है और कब्जा करने के लिए क्या करता है कि उन देशों को कर्ज देता है। कर्ज देने के बाद बंदरगाहों पर कब्जा कर लिया। इस तरीके से धीरे-धीरे करके अपनी शक्ति का विस्तार करता है और वही कर रहा है वो इंडिया के पास श्रीलंका में। और इसके साथ ही ये भी बड़ी बात है कि भारत इतना बड़ा देश है और चीन के साथ बनती भी नहीं है, तो इसलिए भारत को घेरने के लिए भी एक तरीके से ये प्लान करता ही रहता है, जिसमें से ये प्लान भी है उसका।